भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड ने अपना recruitment notification जारी कर दिया है और यहाँ पे प्रोजेक्ट इंजीनियर और प्रोजेक्ट एसोसिएट की वैकेंसी अवेलेबल है। यहाँ पे आपको 50,000 तक सैलरी मिल जाएगी और बहुत ईजी सिलेक्शन प्रोसेस होने वाला है। तो क्या है इसकी eligibility criteria, क्या होगा इसका सिलेक्शन प्रोसेस और आप इसमें कैसे अप्लाई कर सकते हो, सभी के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो इस वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना ताकि जो भी एलिजिबल है वो इसमें अप्लाई कर सकता है। आपने लास्ट कुछ वीडियो को बहुत बढ़िया रिस्पॉन्स दिया, I hope same response आप इस वीडियो को दोगे। तो इस वीडियो के लिए लाइक का टारगेट रखते हैं 100 लाइक्स, तो जल्दी से आके इस वीडियो को लाइक कीजिए और 24 आवर्स में 100 लाइक कंप्लीट कर दीजिए ताकि ऐसे वीडियो बनाने के लिए मुझे मोटिवेशन मिलता रहे। आगे बढ़ने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपको बताना चाहूँगा। अगर आप GATE 2022 या फिर GATE 2023 के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो आपके लिए अन अकेडमी लेके आ रही preparation batches for GATE 2022 और GATE 2023 के लिए। यहाँ पे Mechanical के लिए बैचेस अनाउंस कर दिए हैं, जो बैचेस है वो 28 जुलाई से स्टार्ट होने वाले हैं। सिखाने वाले एजुकेटर आप स्क्रीन पे देख सकते हो, इनको 15 साल से ज़्यादा का टीचिंग एक्सपीरियंस है। यहाँ पे कोचिंग लेके आप अपना GATE 2022 और GATE 2023 का प्रिपरेशन कर सकते हो और GATE में बहुत बढ़िया रैंक पा सकते हो। यहाँ पे आपको डाउट सॉल्विंग सेशन भी मिलता है, जो प्रिपरेशन के दौरान आने वाले डाउट आप क्लियर कर सकते हो। तो इसमें एनरोलमेंट करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से एनरोलमेंट कर सकते हो। एनरोलमेंट करते समय आपको कोड यूज़ करना है जो कि है KNOWCULATOR, K N O W C O L A T R, जिससे आपको 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। अभी बात करते हैं BEL ने मतलब भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड ने जो recruitment notification निकाला उसके बारे में। तो यहाँ पे मैंने नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लिया है, उसके बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे हम बात करेंगे इसके नोटिफिकेशन की। तो आप यहाँ पे देख सकते हो भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड ने recruitment notification जारी कर दिया है और ये जो रिक्रूटमेंट है वो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे होने वाला है। अगर यहाँ पे आप कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे वर्क करना चाहते हो तो आपके लिए बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी है। डेफिनेटली आप करना चाहते हो तो आप डेफिनेटली इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे हम बात करते हैं प्रोजेक्ट इंजीनियर की। तो प्रोजेक्ट इंजीनियर के लिए यहाँ पे वैकेंसी है। यहाँ पे बात करें तो प्रोजेक्ट इंजीनियर इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए वैकेंसी है, लगभग 36 वैकेंसी है और इसका डिस्ट्रीब्यूशन आप यहाँ पे देख सकते हो। मैक्सिमम एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पे 28 ईयर्स एज लिमिट होने वाली है और यहाँ पे आपके पास 2 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए तो ही आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। सेकंड जो पोजीशन है वो प्रोजेक्ट इंजीनियर की Mechanical के लिए वैकेंसी है, यहाँ पे टोटल 8 पोस्ट है। नेक्स्ट पोस्ट की बात करें तो यहाँ पे प्रोजेक्ट इंजीनियर कंप्यूटर साइंस के लिए वैकेंसी है, टोटल 4 वैकेंसी है। और लास्ट पोस्ट की बात करें तो यहाँ पे प्रोजेक्ट ऑफिसर के लिए एक वैकेंसी अवेलेबल है। ये ह्यूमन रिसोर्सेज के लिए यहाँ पे वैकेंसी अवेलेबल है। यहाँ पे अपर एज लिमिट है जो है 28 ईयर्स और आपके पास 2 साल का एक्सपीरियंस होगा, बेसिक एक्सपीरियंस, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। एज लिमिट में यहाँ पे रिलैक्सेशन मिल जाएगा। S C S T candidate के लिए 5 साल का रिलैक्सेशन है और ओबीसी के लिए 3 साल का रिलैक्सेशन है। यहाँ पे एंगेजमेंट की बात करें तो प्रोजेक्ट इंजीनियर के लिए 2 साल की एंगेजमेंट होने वाली है, मतलब 2 साल के लिए आपको जॉब यहाँ पे मिल जाएगा। यहाँ पे मैक्सिमम जो आपका जॉब एक्सटेंड हो सकता है वो 4 साल के लिए हो सकता है।
यहाँ पे आपको फर्स्ट ईयर के लिए थर्टी फाइव थाउजेंड की सैलरी मिल जाएगी, सेकंड ईयर के लिए आपको फोर्टी थाउजेंड की सैलरी, थर्ड ईयर के लिए फोर्टी फाइव थाउजेंड और, और फोर्थ ईयर के लिए आपको फिफ्टी थाउजेंड की सैलरी यहाँ पे मिल जाएगी। इसके अलावा आपको बहुत बढ़िया कंसोलिडेटेड अमाउंट भी मिल जाएगा जो आपके एक्सपेंसेस कवर करेगा, जैसे दस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा मिलने वाले हैं। सो ये सैलरी अलग रहेगी, इसके अलावा भी आपको टेन थाउजेंड एक्स्ट्रा मिलने वाले हैं। सो बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी है और यहाँ पे आपको एक्सपीरियंस भी बहुत बढ़िया मिल जाएगा। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात, प्रोजेक्ट इंजीनियर इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए अगर आपने बी बी टेक किया है या फिर बी एस सी इंजीनियरिंग की है इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में, ई एन टी में मतलब इलेक्ट्रॉनिक्स और टेलीकम्युनिकेशन में या फिर टेलीकम्युनिकेशन में, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे जो ब्रांचेस स्पेसिफाई है वही यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट पोजीशन की बात करते हैं, यहाँ पे प्रोजेक्ट इंजीनियर वन के लिए Mechanical के लिए वैकेंसी है। अगर आपने बी बी टेक किया है या फिर बी एस सी इंजीनियरिंग की है Mechanical में तो ही आप अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट पोजीशन की बात करें तो यहाँ पे प्रोजेक्ट इंजीनियर वन की वैकेंसी है जहाँ पे कंप्यूटर साइंस एलिजिबल है। अगर आपने बी बी टेक या फिर बी एस सी इंजीनियरिंग की है कंप्यूटर साइंस में तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। प्रोजेक्ट ऑफिसर ह्यूमन रिसोर्सेज के लिए भी यहाँ वैकेंसी है। अगर आपने एम बी ए किया है, एम एस डब्ल्यू किया है, एम एच आर एम किया है, एम ए किया है with specialisation in human resources तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। बहुत बढ़िया वैकेंसी है। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप डेफिनेटली इसके लिए अप्लाई करना। दो साल का एक्सपीरियंस यहाँ पे रिक्वायर्ड है, तो प्रोजेक्ट ऑफिसर या फिर प्रोजेक्ट इंजीनियर के लिए यहाँ पे दो साल का एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है। अगर आपके पास टीचिंग एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते, या फिर आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस है तो भी आप यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते। टीचिंग एक्सपीरियंस वैलिड नहीं है, उसके अलावा आपके पास कोई इंडस्ट्रियल एक्सपीरियंस है तो डेफिनेटली आप इसके लिए अप्लाई करना। बहुत बढ़िया वैकेंसी अवेलेबल है। और इसकी वैकेंसीज के बारे में बात करें तो यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो 21 तारीख से शुरू हो चुके हैं। 21 जुलाई से यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म शुरू हो चुके हैं और 4 अगस्त तक आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। एप्लीकेशन के लिए यहाँ पे फ़ी भी होने वाली है। जनरल ओबीसी कैंडिडेट के लिए यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी है five hundred rupees. S C S T candidate के लिए यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं है। सो बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी है। अभी बात करते हैं इसकी सिलेक्शन प्रोसेस की, तो यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो आपके बी बी टेक के मार्क्स पे यहाँ पे 75% का वेटेज है और आपके पास एक्सपीरियंस रहेगा तो यहाँ पे आपके पास 10 मार्क्स का वेटेज मिल जाएगा आपको। और फाइनली यहाँ पे इंटरव्यू होने वाला है जिसको 15 मार्क्स का वेटेज होने वाला है। तो इस तरह से आपका सिलेक्शन होगा, मतलब तीन स्टेज में। यहाँ पे आपका ये पहला स्टेज और सेकंड स्टेज तो कंप्लीट हो चुका है, बट यहाँ पे जो थर्ड स्टेज है वो वीडियो इंटरव्यू होने वाला है। आपको घर बैठ के यहाँ पे इंटरव्यू देना है और उसके बेसिस पे आपका यहाँ पे सिलेक्शन हो जाएगा। फाइनल सिलेक्शन की बात करें तो यहाँ पे 75% जो है वो आपके बी बी टेक्स के मार्क्स पे है, दस परसेंट जो मार्क्स है वो आपके क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस पे है और फिफ्टीन परसेंट जो मार्क्स है वो आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा आपके वीडियो इंटरव्यू पे। तो इस तरह से यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है। बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी है। अप्लाई करना कैसे है उसके बारे में हम बात करते हैं अभी। तो अप्लाई करते समय आपको विजिट करना है बेल की ऑफिशियल वेबसाइट पे, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से चेक कर सकते हो। यहाँ पे आपको डिटेल मिल जाएगा। ये जो रिक्रूटमेंट है वो हैदराबाद के लिए होने वाली है और यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हो। बहुत सिंपल प्रोसेस है। अगर आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरते समय कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, मैं डेफिनेटली आपको हेल्प करूँगा। सो, फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। धन्यवाद।